नमस्कार दोस्तों, मैं अभय आपका स्वागत करता हूं Kheti K video में। तो किसान भाइयों, आज हम अपने खरीफ सीजन में दो धान है उसका अपडेट दे रहे हैं आपको। तो इसमें आज का हमारा कुछ एक्टिविटी है, क्योंकि इसको ट्रांसप्लांटिंग किए हुए हमको लगभग बीस बाईस दिन हो चुके हैं। तो किसान भाइयों, बीस बाईस दिन की अवस्था में यह बहुत महत्वपूर्ण होती है हमारे पौधों के लिए, वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए। तो उसके लिए हम क्या क्या प्रयास कर सकते हैं ताकि उससे हमको अपने फसलों में ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन मिले धान का। तो ये सामने देख रहे हो किसान भाइयों, हमने इस तरह का लकड़ी का एक पाटा लेके इसमें पाटा लगा रहे हैं। ये मैनुअली है, हम इसको, ये देखिए सामने ये रस्सी फंसा हुआ है, इसी के सहारे हम इसमें पाटा लगा रहे हैं किसान भाइयों। तो इससे क्या होगा कि जैसे ये हम अपने dhan ki telring बोलना चाहिए वो हो रहा है, जैसे धान के पौधे में झटके लग रहे हैं, जिससे कि आगे चल के इसके वेजिटेटिव ग्रोथ और तेज़ी से होगा, कल्लों की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा आएगी। और साथ में हम अपना जो सेकेंड डोज नाइट्रोजन का है वो भी फिर इसको दे देंगे। तो यह अवस्था बहुत महत्वपूर्ण होती है। अगर इसमें थोड़ा मेहनत कर लें, अगर इस तरह से हम पाटा लगा दें, हम इसमें दो राउंड पाटा लगाएंगे किसान भाई, आपको दिख रहा होगा। एक बार जिस तरह से हम सीधे जा रहे हैं, उसके बाद जब दूसरा राउंड हम लगाएंगे इसमें पूरे खेत को, तो उसके अपोजिट साइड से फिर हम इसमें पाटा लगाएंगे। तो वही एक्टिविटी आज हम कर रहे हैं किसान भाई अपने धान में। तो हमने सोचा कि इसका आपको अपडेट दे दें ताकि जो किसान भाई ये एक्टिविटी कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा, उत्पादन में आपको कुछ वृद्धि अवश्य मिलेगी। तो वैसे अगर हम इस तरह का पाटा का अगर शेड्यूल बनाए किसान भाइयों, तो हम ट्रांसप्लांटिंग से हर सात दिन तक कर सकते हैं, क्योंकि हमारा वेजिटेटिव ग्रोथ यही लगभग पैंतालीस से पचास दिन तक रहता है, उसके आगे फिर गपोट अवस्था में आ जाती है धान। तो हर सात दिन में लेकिन उतना संभव नहीं हो पाता है। तो एक बार जो बीस से पच्चीस दिन है उस अवस्था में हम इस तरह के पाटे का प्रयोग करें किसान भाइयों, जो कि थोड़ा वज़न होना चाहिए, लगभग पंद्रह से बीस किलो उसकी वज़न होना चाहिए, और ताकि मैनुअली आसानी से उसको खींचा भी जा सके। तो इस तरह के पाटे से हमको वेजिटेटिव ग्रोथ में भी फ़ायदा मिलेगा। और साथ में किसान भाई इस अवस्था में क्या होते हैं कि हरियाली ज़्यादा रहती है पौधे में, तो बहुत से कीट पतंगे ये भी बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं, तो रोग से भी सुरक्षा होगी किसान भाइयों। जैसे क्या इसमें हमको लगभग दो तीन इंच पानी रख भर के पाटा लगाना चाहिए, ताकि जैसे हम पाटा लगाते हैं तो इस तरह से धान की जो हमारी पौधा इस तरह से सो जाती है जो ये, तो इससे क्या होता है कि उसमें जो भी अंडे वगैरह होते हैं वो भी इससे पानी में और इस पाटे के माध्यम से जब खींचते हैं तो वो भी साफ़ हो जाते हैं, ताकि रोग की संभावना भी इससे कम हो जाती है किसान भाइयों। तो यह एक अच्छी एक्टिविटी है, जो भी किसान भाई अगर कर सकते हैं तो इसको अवश्य करें, आपको प्रोडक्शन में अवश्य कुछ लाभ मिलेगा। यह हमारा किसान भाई पान कंपनी का हाइब्रिड धान है चौबीस तेईस। तो आज हम यही एक्टिविटी कर रहे हैं किसान भाई अपने खेतों में, तो सोचे आपको जानकारी दे दें। बाकी बारिश तो लगातार सावन की झड़ी लगी हुई है, जो कि अच्छा है फसलों के लिए भी। तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।